नमस्कार दोस्तों मैं पुष्पेंदाकर स्वागत करता हूँ आपका अकेडमी भोपाल में इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बाच्च परिवर्तन जी यहां बाच्च परिवर्तन संस्क्रेट में बाच्च परिवर्तन जब भी सुनते हैं स्टुडेंट तो उनको थोड़ा स सब्सक्राइब करें तो मैं आपको बताऊं कि बुल जैसे आप English में वाइस चैंज करते हैं इसको बाच्च को बैसे भी वाइस का जाता आगया जैसे active को perfect करतें बस बैसा ही कुछ process है यहां पर कोई ज्यादा जटिल नहीं जो मैं आपको आसानी से इस वासइडियो में बता तो वीडियो को शुरूर से लेकर एंड तक जरूर देखेगा देखिए सबस्वब बात करते हैं कि जो बाच वाइस कितने होते संस्क्रिट में तो तीन होते हैं करतर रिवाच कर्म बाच और भाव बाच जो करतर रिवाच होता है मैं अगर इंग्लिश में बात कर रहें कर्म को पैसे बोलेंगे और भाव इंपर्शनल वैसका जाता है तो तो बस यहां पर इतना सा चैंज है कि इंगलिश में दो होते हैं एक्टेव और पैसे यहां पर तीन है बस अब देखेंगा मैं आपको कुछ बहुत सेंपल जादा वीडियो को लेंधी नहीं बनाऊंगा सीधी सीधी मुद्दे की बात करता हूं मैं इसमें दो क्या करना होता है आपको पता ही होगा कर्म या करता कर मैं करता हुँ सब्जेक्ट और करम जो बैक्ति collecting करना होता है संस्क्रित में क्या होता है सबजेक्ट craft व्यीवर्वज्ट भर सबजेक्ट बंजाता ही और पहल के शप्ति होना हो आपको थर्द कर दो होता है को इस तरह QUE रूल होते हैं इंगلिश में तो संस्क्रित में बहında भी को इस तरह कि होते हैं तो मैं आपको एक-एक रूल समझाता हूँ अब हम बात करते हैं जैसे जब भी हमें कोई भी देखी का और रूल बता दू कि जो आपका र्वाज से मतलब एक्टिफ के पेसे मंपोर्ट होगा पैसिव से एक्टिव में नहीं होता है मतलब एक्टिव से आपका पैसिव में होगा और एक्टिव से आपका इंपर्सनल वाईज में होगा बहाब बाच्च में होगा मतलब करतर रिवाज से करों बाच्च में कर सकते हैं और करतर रिवाज से भाब बाच्च में कर सकते इन से इदार उदार नहीं कर सकते हैं पहली चीजुरी दूसरी चीज जैसे कोई भी eck sentence हम लेते हैं जैसे रोटी खाथा चालो तूंसा रोटी कामगा थी तो और रोटी खाती है तो यह कही ना कहीं किस करता की बात हो तो मतलब कंहीं है करतर रवाच मतलब यह आपका एक्टिव वैजहे तो इसको पेसे में कर ना कुछ रूल समझ लीजिए बहुत हैं पर्फेसम facile c से पहले मैं आपको बता रहां हूं आपको ऐक्टिब में करने मतलब करता कर रवाच लेकिन दोनों के रूल सेंटो सेंट जादा फर्क नहीं है बलकि इन दोनों का समयली भाब बाच का तो बहुत सिंपल हो जाता है देखेए सबसे पहले जब आप एक्टिव मलकरतर रहे बाच से करम बाच में करते हैं तो जो करता होता है करता मीं जो सब्जेट यह साथ आउते सब्ज Zar cilantro मीं करता है वो आपका तिर्तिया वेवक्ति में चला जाता है कि चला जाता है जिस तरह के बचन में या पुरोश में होता वो उसी तरीके से तित्य विवक्ति को चांज हो जाता है समझ गए एक बात दूसरी बात पिर जो करमकारक होता जो भी कर्म कर रहा होता सामने वाला वैक्ति तो बो कर्ता में तो जाता इसका मतलब यह है क्या फिर्टा म के isto को मतलब मतलब सिंपल सी बात है कि इसको तक दमाग पर लेने की जरुरत नहीं है अब यह हम बनाएंगे तो बहुत आसा नहीं समझ माएगा तो मैं जो करता को तिर्थिय वक्ति में कैसे कंवर्ट करते हैं मैं आपको बता दो को बहुत सारे जो मोहन सोन किसी का भी नाम इकरांत औकरां हाल मतलब तयम मतलब हो जाता है तुपया मतलब थे मतलब तुभाय मतलब ≫还 को देख सकते जनरल यसाहन दोनौ यह यादा दर पूचे बांकि नाम के according आप उन्हें बदल ही सकते हैं तो दूसरी चीज दुत्या को प्रतमाम कैसे बताऊंगा अब आते हैं मैं चीज धातू पर आपको पता है कि जब भी हम कोई आप कोई से बहुती है अब यहां पर बब भी चेंज होता है यहां पर तीनों चीज देंज रहे हैं यहां proceed अब आपको यह जाता और यह आजाता किया यह जाता हुए आज क्या है जाता यह जैसे एंवागल अगले होना यह करना प्रेश्ट का टीए पठ्याते प्रियत क्या होता इन इस फट्रेश्टे पठ्ष्ण बढ़ते इस इस पठीश्य पठ्थ एस पिर्फी इस फट्थ पठ्भ लाए पठ्थ हमय तो मतलब मेरा कहने का मतलब मैंने धातव आपको या पूरे आपको एक बा оружए बान राभव अ हो हुआ होंगी तो वह आपको धातु अलग से करना पड़े कर आप वीडियो कॉमेंट करके बता देंगे तो मैं आपको उसका यू बता दूंगो कैसे क्या होना अभी हाल फिलाल में हम वीडियो जादे लंबा ना हो इसलिए हम सीधा अब आते हैं चेंज करने पर तो आपको इत क्या कांक और यहतीसरा काम खतम बात बस हो जायेगा आपका चेंज देखते हैं अब बहर रोटी खाता हैं तो है क्लेक होगा। आप वारा करम में क्या होगा उसके द्वारा रोटी खाई जाती है मतलब समझ में रही बात उसके द्वारा रोटी खाई जाती है जैसे कोई एक चीज को डॉरेक्ट एमें बूर्द ऑन रखांगल ऑनधारेट में ब Anthrop liked produkt वी बात होती है तो नहीं मैं किसमें मुझे विसत्ति भे चाल के रोटे का हो जाएगा रोटी का आब यहाँ पर शrough बात आपको समझी नहीं रहेगी आपको यहां पिर दातू का तो बता दिया कि भाई यह आपका क्या एक बचन दूई बचन बहु बचन यह आपका पिर्तम पुरुष मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष लेकन यहाँ पर अब यह कौन सी धातू को क्या लेखें किसके अकॉर्डिंग लिखें इसके अकॉर्डिंग लिखना है इसके अकॉर्डिंग लिखेंगे किसके अकॉर्डिंग लिखेंगे इसके अकॉर्डिंग देखिएगा मैंने आपको बताया है कि आपको दुत्य विवक्ति से प्रताओं विवक्ति में करना है बट आपको ध्यान रखना है कि वह कौन से बचन में अगर वह एक बचन में करना दूई बचन में तो और बहु बचन में तो बहु बचन में करना है तो अभी रोटी का में एक बचन में था तो इसलोग एक बचन में ही कनबट हुआ मला वो रोटी खा रहा है रोटी बहुत सारी रोटी नहीं खा रहा है तो बहुत बचन नहीं था एक बचन था तो यह भी एक बचन में convert हुआ है तो एक बचन है तो क्या होगा यह खादते क्या होगा यह खादते दो पहली लाइन ही आती न एक बचन में तो खादते हो गया सब दूसरा राते एसको देखिता हmy तो मैं मतलब I am उसको तूम पश्यामी यह आपका करतर्रे बाच्चह हो गया मतलब एकिव हो या इसको पैसे में करना चाहलग थो दो के массी को नियुक्त कर दिया अब इसको देशाए का में साथ या धरस्ति ये मैं न कि इसके शसरह के इसके आक्रणने फिसकि धाटू बला जो पहल नमर दूसरे का बता नमर के दाटू दातु होती हैं तो यह बचने द्रस्टते हो गया समाज में आगई बातब आने चलते हैं था सव्ल के लेकल लेख लेखता है नहीं बच्टों मुझा ये आपका करतब्य बांच हो गया तो पूंझक मृट करना है दिर्ती शुट मों लेकह का ओजागा लेख केञ्च अम एन तो लेख्sed чем राम है तो राम ह्यें होता है टो लेखखा em लेखकंड तो इसका मुझता होग colocar हाई बंद मेला स्धार यहां रेखें लेखा making यहां पर या जूड़ जाता है एक मेहन को बाद है दहातू में या जूड़ जाता यह अब सब्जेट के अकोर्डिंग धातू होती है क्या होती है सब्जेट को यह एक बचन होगा लेकिन अब यहाँ चेंज करा है तो सहाकत तेन जैसे यहां लिखा हुआ है चतुर का चतवार बेदान सब्सक्राइब बहुबचन के अनुसार बदलेगा तो पठिय में मत बहुबचन पडना को बहुबचन क्या होता है पठियन थे हैं सम्झ में आ गई बात अगर एक बचन होता तो यह को पढ़ए थे जैसे अगर प्रुइज पढ़ रहा हुता थे पढ़एं तो पढ़एंग मैं इसलिए पढ़एंग अपैसे मार्ट करते हूँ झालग तो इस तरहले से आर्म से और बहुत हैं असी लिए कि अखे हैं और सब्सक्राइब करना करना है जो देखते हैं करते वाभ बांश में कंवर्ट करना इसके हैं तो ये इसका भी है और उसका भी है नहीं ही नहीं है तो जो जैसा है यह रहाएगा एक बचन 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 बहुवचन जैसा भी है और किया था हो रहा था कि बहुता है कि क्लिखन प्रतम प्रतम प्रुशी रहती है अब जैसे भाब क्या होते हैं हमारे भाब emotion जो भी है तो जैसे बहे हस्ता है तो बहे हस्ता है तो इसका करतार रवाच की होगो सहा हस्ती अब इसको साहा किसमा कानवर्ट होगा पिरता किसमा होगा तरती वह तो साहा का क्या हो जाएगा तेन साहा का क्या हो गया तेन हस्ती का हस्यत है बहाब बाच हो गया यह तो था पिरता मही अब इसमें देखो बे दोनों हस्ते हैं तो तव हस्ता है तो तव का क्या होगा तव का ताभ्यम होगा ठीक है बट यहां पर हम क्या करते थे वो इसको चेंज गार देते जो रहाँ पर एक बचन ही होगा चाहीं वह बचनो बहु बचनो एक बचनो तो हस्यत थे होगा बे सब हसते हैं तो बे सब का ते हसंती ये करतर्य वाच हो गया अब इसमें ते का क्या होगा तहई तही है और इसमें हसंती हो चा कुछ भी हो इसका एक बच्चन पृत्तम पुरुसी रहेगा तो हसे थे समाझ गया अब आप बात चे बिलकुल अब जैसे मैं अलाग लेता है मंच पर नाशता है तो क्या हो जड़ा नरटक मंच नरत्य थी ये करतर्य वाच वो गया अब इसमें भात को बहुत बढ़िया शेरगर अच्ट करतर्य वाच तो चियंगर थी जए聊-एक-ठavais करतर्य वाच तो चिंहें तो सिंहें है ये इसका थर्द हो जाएगा सिंहेन तो गाइस यह तो बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया करतर रिबाच को करम बाच में करना अगर फिर भी आपको कोई डाउट है कोई संका है इस वीडियो से रिलेटेड इसमें कोई भी आपको दिक्कत परिशानी था तो मुझे कॉमेंट करें तो मैं उस तरी के से या तो लाएब आकर या अलग से कोई वीडियो बना दूंगा डाउट सेशन जरूर रखेंगे हम इसके लिए तो आपको कोई भी डाउट होता है बेफिक्र होके निशिंत होके आप मुझे कॉमेंट करें और गाइस अकर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा है और लिए और बहुत तारे चीजों को वहां पर एकस्प्लॉर कर सकते हैं वहां पर अभी एक उफर भी चला हुआ इस पॉकन इंगलिश का जहां पर आपको 499 में मात्राप इस पॉकन इंगलिश का कर सकते हैं तो क्यों आप ऐसा करेंगे तो आपको वीडियो अच्छा लागा ह तो वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्रबाद थांक्स पर वाच